नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है DevendraSirOfficial में। हम हर रोज की तरह बेस्ट Current Affairs सबसे पहले से 10 मिनट में आपके लिए लेकर आए हैं। आज की तारीख है 7 जुलाई 2020। अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो मेरे TELEGRAM पेज पर आप ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाने वाला है। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न की। हमारा पहला प्रश्न है कि पौधे लगाओ और पर्यावरण बचाओ अभियान के तहत एक मेगा ट्री प्लांटेशन ड्राइव की शुरुआत किसके द्वारा की जा रही है? तो दिल्ली की सरकार के द्वारा यह पौधे लगाओ और पर्यावरण बचाओ अभियान की शुरुआत की गई है। 10 से लेकर 26 जुलाई तक यह आयोजन किया जाएगा। मुख्यतः जो उद्देश्य है वो पर्यावरण के प्रदूषण को कम करना है और हरित आवरण को जो धरती का है उसे बढ़ाना है। 31 लाख पेड़ पौधे लगाने का यहाँ पर दिल्ली सरकार ने लक्ष्य रखा है। दिल्ली के उपराज्यपाल हैं अनिल बैजल, मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, आम आदमी पार्टी से आते हैं और पर्यावरण मंत्री है गोपाल राय, जिन्हें आप स्क्रीन में देख सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है कि मिशन वृक्षारोपण 2020 की शुरुआत किस राज्य में की गई है? तो उत्तर प्रदेश राज्य के द्वारा की गई है। आपको याद होगा मैंने आपको बताया था हर साल ही बरसात का जो मौसम आता है उसके पहले हर चाहे केंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो बड़े पैमाने पर पेड़ पौधे लगाने का कोई ना कोई कार्यक्रम लेकर आती है और यहाँ से प्रश्न भी पूछे जाते हैं। इसलिए मैंने यहाँ पर यह प्रश्न बिल्कुल फ्रंट में ही रख दिए हैं। आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा मिशन वृक्षारोपण और यहाँ पर दिल्ली की सरकार के द्वारा पौधा या पौधे लगाओ और पर्यावरण बचाओ कार्यक्रम। तो आपसे इसीलिए पूछे जा सकते हैं क्योंकि नाम में आप क्या है कंफ्यूजन भी हो जाता है। ध्यान दीजिए। चलिए उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में यह कार्यक्रम 5 जुलाई को आयोजित किया गया था, जिसमें 25 करोड़ से अधिक पौधे एक ही दिन में पूरे के पूरे उत्तर प्रदेश में लगा दिए गए हैं। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा विशेष जोर उन पौधों को दिया जा रहा है जिनका औषधि महत्व ज्यादा होता है। साथ ही साथ रोड के दोनों किनारों पर भी औषधि बड़े-बड़े जो पेड़ हैं उन्हें लगाने का उद्देश्य रखा गया है उत्तर प्रदेश सरकार की या सरकार के द्वारा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल, जिन्हें कार्यकारी राज्यपाल का दर्जा दिया है मध्य प्रदेश के जो राज्य का भी, क्योंकि मध्य प्रदेश के जो राज्यपाल हैं लालजी टंडन, उनकी अभी तबीयत ठीक नहीं है। आपको याद होगा 5 जून को हमने मनाया था वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, यानी विश्व पर्यावरण दिवस हर साल मनाते हैं। इस साल की थीम थी बायोडायवर्सिटी यानी जैव विविधता, और इस साल की जो देश जो मेजबानी कर रहा है उसका नाम था कोलंबिया। पिछले साल किया था किसने? चीन ने। पहली बार कब मनाया था? 1974 में, ओनली वन अर्थ के नारे के साथ कि धरती एक है और इसीलिए हमारा उत्तरदायित्व बनता है इस धरती से जीवन को बचाकर रखना, उसे स्वच्छ रखना। भूलिएगा मत, आपसे थीम पूछी जा सकती है बायोडायवर्सिटी, साथ में साथ आपसे जो मेजबान देश है वो कोलंबिया, वो भी पूछा जा सकता है। अगले प्रश्न की तरफ चलिए, फ्रांस के नए प्रधानमंत्री कौन नियुक्त हुए हैं भाई? तो जीन कैस्टेक्स जो नए नए हैं प्रधानमंत्री वो नियुक्त हुए हैं। इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति जो फ्रांसीसी राष्ट्रपति है इमानुएल मैक्रों, इनके द्वारा की गई है। एक्चुअली में वहां पर चुनाव होना है और चुनाव से पहले चुनाव से पहले जो राष्ट्रपति महोदय है मैक्रा, वो थोड़ा सा काम करना चाहते हैं अपने दल पर, इसीलिए जो पूर्व प्रधानमंत्री थे उनसे उन्होंने इस्तीफा दिलवा दिया और नए नए प्रधानमंत्री बनाए हैं और संगठन पर विशेष जोर देने की बात यहाँ पर कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं जो ये जो ब्लू वाली जो फाइल लिए हुए हैं, ये पुराने वाले प्रधानमंत्री जिन्होंने अभी हाल ही में इस्तीफा दिया था, जिसका मैंने Current Affair में आपसे जिक्र किया था, और नई वाले आपकी जो रेड कलर की फाइल लिए हुए हैं, ये दिख रहे हैं हमारे नए नए प्रधानमंत्री। भूलिएगा मत, फ्रांस, शुरा और सुंदरियों का देश, राजधानी है पेरिस। अगले प्रश्न की तरफ चलिए। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई ने अपने स्कूलों के शिक्षकों और छात्रों के लिए मुफ्त और व्यापक प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू करने के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो सीबीएसई ने साझेदारी की है Facebook के द्वारा। कार्यक्रम डिजिटल सुरक्षा और ऑनलाइन कल्याण पर संवर्धित वास्तविकता को क्या है आगे बढ़ाना है और ऑनलाइन माध्यम से, ताकि सीबीएसई शिक्षकों को भी अपना ट्रेनिंग प्रोवाइड करा सके और वह शिक्षक इतनी बड़ी मात्रा में, इतने बड़े देश में जो छात्र हैं पढ़ रहे हैं, उनको भी क्या है उनकी पढ़ाई में किसी प्रकार की प्रॉब्लम ना आए, इसीलिए Facebook के साथ समझौता किया गया है। आप देख सकते हैं पहले चरण में दस हजार छात्रों को डिजिटल साक्षरता दी जाएगी, दूसरे चरण में लगभग तीस हजार छात्रों को डिजिटल साक्षरता यहाँ पर पहुंचाई जाएगी। सीबीएसई, सीबीएसई के अध्यक्ष हैं हाल फिलहाल में मनोज आहूजा, मुख्यालय है दिल्ली में, स्थापना हुई थी इसकी तीन नवंबर सन 1962 को। आप इस फोटो को याद रखेंगे तो क्वेश्चन आपसे बन जाएगा। सीबीएसई का समझौता किसके द्वारा? Facebook के द्वारा। किसकी कंपनी है Facebook? मार्क जकरबर्ग। और इसी का है क्या? व्हाट्सएप, तो भूलिएगा मत। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अंतरराष्ट्रीय अल्ट्रा साइकिल रेस में पोडियम स्थान हासिल करने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो भाई लेफ्टिनेंट कर्नल भरत पन्नू, मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, Bharat Pannu international ultra cycle race में पोडियम स्थान, पोडियम स्थान मतलब पहले दूसरे तीसरे में स्थान पाने वाले पहले पहले भारतीय बन गए हैं। एक वर्चुअल रेस की गई थी, वर्चुअल रेस अक्रॉस अमेरिका 2020, इसी के पहले एडिशन में इन्होंने लीडर बोर्ड में तीसरा स्थान प्राप्त किया। अब ये छोटी सी रेस नहीं है, ध्यान रखिएगा। आप देख सकते हैं साइकिलिंग के सर्कल में इस रेस को सबसे कठिनतम रेसों में से एक माना जाता है। आपको पता है लगभग 5000 किलोमीटर इन्होंने साइकिल चलाई है, तो ये छोटा मोटा काम नहीं, 5000 किलोमीटर क्या करना, साइकिल चलाना। और इसमें तीसरा स्थान प्राप्त किया है भारत देश के लेफ्टिनेंट कर्नल भरत पन्नू ने। आप देख सकते हैं, अब देखिए वर्चुअल साइकिलिंग क्या होती है। अब आप बोलेंगे सर ऑनलाइन साइकिल कैसे चलाएंगे, तो आप सामने देख सकते हैं नीचे आपकी साइकिल है, साइकिल स्टैंड पर रखी हुई है और इसमें एक डिवाइस लगी हुई है, चक्के में एक डिवाइस लगी हुई है ब्लूटूथ से जो कनेक्टेड रहती है, और ये कनेक्ट है आपके इस फोन के द्वारा, ताकि जब आप साइकिल चला रहे हैं तो इस फोन में रोटेशन से उसको यह पता चल रहा है कि आपका एक जो साइकिल है, एक जो चक्का है, वो कितनी देर में घूम रहा है। जितनी देर में घूमता है आप उसी अनुसार में वो स्पीड तय करते हैं। मतलब आप एक ही जगह पर रुककर आप वर्चुअल, मतलब आप यहाँ पर साइकिल चला रहे हैं, सारे लोग अपने अपने देश में एक एक स्थान पर बैठकर साइकिल चला रहे हैं, लेकिन एक सॉफ्टवेयर के माध्यम से सबको ऑन स्क्रीन में दिखाया जा रहा है। इसीलिए आपको फैन भी दिख रहा होगा, वो फैन, एक फैन भी साइड में लगा दिया जाता है क्योंकि बहुत मेहनत लगती है साइकिल चलाने में। मैं फिर से कह रहा हूँ, पहले पहले भारतीय लगभग 5000 किलोमीटर साइकिल चलाई है, आसान काम नहीं है, भूलिएगा मत। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Overdraft saving the Indian saver नामक किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो आरबीआई के पूर्व गवर्नर उर्जित पटेल, इनके द्वारा यह किताब लिखी गई है। इसका जो रिलीज है वह अभी नहीं किया गया है, इसी मंथ के लास्ट वीक में ऐसा बोल रहे हैं कि कर दिया जाएगा। पुस्तक एनपीए के मुद्दे पर केंद्रित है। आपको पता है नॉन परफॉर्मिंग एसेट, जो पैसे कर्ज के रूप में ले लिए जाते हैं लेकिन उसे चुकाया नहीं जाता है, उसे एनपीए कहा जाता है। बहुत बड़ी मात्रा में भारतीय बैंकों से एनपीए लिया गया है, जो भारत देश की बैंकिंग व्यवस्था को कमजोर करता है। इसीलिए उर्जित पटेल ने यह किताब लिखी overdraft saving the Indian saver, अति महत्वपूर्ण हो जाती है। हार्पर कॉलिंस इंडिया के द्वारा यह प्रकाशित की गई है और आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे उर्जित पटेल जो पूर्व गवर्नर, उनको ओवरड्राफ्ट की जो फंड फ्रंट की जो बुक आई है उसके द्वारा। इसके अलावा आपको याद होगा कि इन्हीं के द्वारा या इन्हीं को NIPFP national institute of public finance and policy का अध्यक्ष भी नियुक्त किया गया था। हाल फिलहाल में ही Current Affair है, ये मैंने आपको बता चुका हूं कि नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है एनआईपीएफपी का, और एक थिंक टैंक के रूप में यह कार्य करता है। वर्तमान अध्यक्ष विजय केलकर की ये जगह यहाँ पर ले रहे हैं। क्या नाम था भाई? उर्जित पटेल। आपको याद होगा आरबीआई, आरबीआई के द्वारा सहकारी बैंकों को अपने क्या है अध्यादेश में लेकर उसे अपने नियम कायदों में, जैसे कि एक वाणिज्यिक बैंकों को लिया जाता है वैसे ही सहकारी बैंकों को भी अपने अंडर में ले लिया गया है। आरबीआई की स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को, मुंबई में हेडक्वार्टर है। 25वें गवर्नर है शक्तिकांत दास, पूर्व आईएएस अधिकारी। अगला प्रश्न देखिए, 2020 डायना पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो भारत देश की नई दिल्ली की 13 वर्षीय छात्र हैं फ्रिया ठकराल, इन्हें दिया गया है 2020 का डायना पुरस्कार। एक इन्होंने ऐप बनाया था रिसाइकल ऐप, इन्हीं के लिए यह इन्हें दिया गया है। इसका उपयोगकर्ताओं को क्या करना पड़ता है भाई? वेस्ट हैंडलर से जोड़ने के लिए इस ऐप को विकसित किया गया है। डायना अवार्ड की शुरुआत कब हुई थी? 1999 में। आपको पता है राजकुमारी डायना जो यूनाइटेड किंगडम की थी, बहुत फेमस शख्सियत थी, उन्हीं के, उन्हीं के द्वारा युवाओं को सा, सामाजिक कार्यों और मानवीय कार्यों को क्या करने के लिए, पहचान दिलाने के लिए, प्रोत्साहित करने के लिए यह दो हजार, सॉरी, उन्नीस सौ निन्यानवे से यह पुरस्कार दिया जा रहा है। तो भूलिएगा मत, मात्र 13 वर्षीय छात्रा हैं फ्रिया ठकराल। आप देख सकते हैं स्क्रीन में फ्रिया ठकराल को, साथ में आप क्या देख सकते हैं, अवार्ड का लोगो। अगला प्रश्न देखिए, cricket South Africa annual award 2020, it means cricket दक्षिण अफ्रीका के वार्षिक पुरस्कार में men's cricketer of the year किसे चुना गया है? तो क्विंटन डिकॉक को चुना गया है साउथ अफ्रीका का बेस्ट प्लेयर, और लॉरा वोलवार्ट्स को वुमेन्स ऑफ द ईयर यहां पर चुना गया है। जो पूरी की पूरी सूची जारी की गई है आप उसे देख सकते हैं। आपसे पूरी सूची तो नहीं पूछी जाएगी, आपसे सिर्फ मेंस और वीमेन यही दोनों पूछे जा सकते हैं। जो फ्रेंड डिकॉक हैं आप उन्हें सामने देख सकते हैं, ये जो अवार्ड के लोगों के साथ में। अगला प्रश्न देखिए, एनएलसी इंडिया लिमिटेड और कोल इंडिया लिमिटेड ने कितने मेगावाट की बिजली के लिए सौर और थर्मल पावर परिसंपत्तियों को विकसित करने के लिए एक संयुक्त उद्यम गठन करने का फैसला किया है। तो यहाँ पर कोल इंडिया और एनएलसी मिलकर लगभग 5000 मेगावाट क्षमता क्या का, का क्या करने वाली है, पावर प्लांट विकसित करने वाली है, बनाने वाली। इसी के लिए 50-50 के रेशियो में एक संयुक्त ज्वाइंट वेंचर कंपनी का यहाँ पर स्थापित की जाएगी। कोल इंडिया का मुख्यालय कोलकाता में, प्रमोद अग्रवाल इसके हाल फिलहाल में एमडी और अध्यक्ष हैं। आप देख सकते हैं जो कोल इंडिया तीसरे नंबर पर आप देखिए महारत्ना कंपनी है, और जो एनसीएल कंपनी है आप देख सकते हैं नौवें नंबर पर एनसीएल इंडिया लिमिटेड, यह एक नवरत्न कंपनी है। तो महारत्ना और नवरत्न का ज्वाइंट वेंचर यहाँ पर बनाया गया। अगला प्रश्न देखिए, भूमिहीन किसानों को फसल ऋण देने के लिए बलराम योजना की शुरुआत कहां पर हुई? मध्य प्रदेश के बच्चे विशेष ध्यान दें, इसका आंसर आएगा उड़ीसा की सरकार। बिल्कुल भूलिएगा मत, यहाँ पर बलराम योजना, बलराम ताल योजना की बात नहीं की जा रही है। तो बलराम योजना की सरकार उड़ीसा सरकार के द्वारा की गई। आपको दिख रहा है किसानों को फसल ऋण से संबंधित यह योजना है। अगर पूछा जाए बलराम योजना तो आप मारेंगे उड़ीसा सरकार, और अगर आप पूछा जाए बलराम ताल योजना तो यह मध्य प्रदेश की योजना है, इसीलिए कंफ्यूज मत होइएगा। आपको पता है उड़ीसा जनजाति छात्रों को आईएसओ देने वाला पहला पहला राज्य बना था, बंदे उत्कल जननी उनका गाना राज्यगान बना था, नवीन पटनायक।